आप सब आई ऊप अच्छे होगे तो गाइस इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं हाउ टो अपलोड शॉट वीडियो प्रॉपर्ली मतलब आप सही तरीके से अपनी शॉट वीडियो को कैसे अपलोड करेंगे ताकि आपके जो शौर्ट वीडियो व वायरला हो सके तो इस वीडियो में मैं आपको step by step सारा प्रोसेस बताने वालो कैसे आपको शौर्ट वीडियो upload करने है कैसे आपकी वीडियो वायरल होगी तो इस वीडियो को आप एंट तक वो 9.16 का रहता है लेकिन अक्सर आपने ऐसी बहुत सारी वीडियो देखियोंगे जिनका size 1.1 का रहता है जैसे कि आप अभी स्क्रीन पर देख रहे हैं तो इन दोनों size में आप अपनी जो short वीडियो उसको आप बना सकते हैं अब आते हैं कैसे आपको इसको जो है upload करना है तो देखिए आपको जाना है YouTube पर और YouTube पर जाने के बाद प्लस के अगन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप अपनी short वीडियो या तो आप पहले से बना कर रख लीजिए उसको आडिट वगरा करके अपनी voice वगरा जो भी आपको आडिट करनी है वो पहले से आप जो है जो मैंने आपको size बताया है इन size में आप जो है अपनी short वीडियो जो है बना सकते हैं लेकिन इसके अरवा आप जो है अपनी short वीडियो यहाँ से भी बना सकते हैं नहीं आप अपनी वीडियो उसको जो है एड़ अड़िटीव अगरा यहां से प्रपर अच्छे तरीके से कर सकते हैं तो इसलिए मैं आपको कहूँगा कि आप पहले से यह अपनी जो शॉर्ट वीडियो उसको आप जो है रेड़ी करके रखें और यहां से सीधा आप जो है उ यह option आप देख रहे हैं यहां से अप्लोड करते हैं शॉर्ट वीडियो को लेकिन मैं आपको बता दो जो मैंने आपको size बताया है इस size में अगर आप अपनी शॉर्ट वीडियो पहले से बना के आपने रखी है तो आप जो है इसको upload वीडियो वाले यह जो option आप देख रहे तो इसके जब आप शॉर्ट वीडियो upload करते हैं उस size जो मैंने आपको size बताया है तो जब उस वीडियो को आप यहां पे जो आपको दो option दिख रहे हैं किसी option पर आप जो है अपनी short video को upload कर सकते हैं मैं आपको इसका live example दिखाता हूँ काफी लोग को जो है इस चीज पर यक करता हूँ अब यहां पर आप इसका interface देखें यहां पर लिखा हूँ है caption your short तो यहां पर तो चलो कोई नहीं यहां पर तो यह शौट वाला option है तो यहां पर आपको यह चीज दिख रही है caption your short अब इसी वीडियो को गाईस मैं आपको जो है डिसे option से करता है अब यहां पर आप देख सकते हैं मैं इसको जो है upload video वाले option से जो है इस video को upload करता हूँ तो इस पर मैंने क्लिक किया किलिक करने के बाद इसी वीडियो को देखिए portrait size किये last करता हूँ last करने के बाद अब यहां पर आप इसका दुबारा interface यहां पर देख सकते हैं बिल्कुल सेम है caption your short यानि कि यूट्यूब पर जो data वह already जब आप short video मतलब जो size होता है और जितने second कि आप उसको upload कर रहे हैं तो उसको पता होता है कि आपकी यह जो है short video है और इसक से करना है तो देखिए गाईस यहां पर सबसे पहले आएगा आपका टाइटल जो भी मतलब आप टाइटल डालना चालते हैं और टाइटल आपको ऐसा डालना है बिल्कुल आपका मतलब टाइटल अट्रक्टिव होना चीए क्योंकि आप सभी जानते है आपका आपकी जो short video है वो short feed से ज्यादा viral होती है इसलिए टाइटल मस्ट होता है वहाँ पर आपका मतलब thumbnail नहीं दिखाया जाता है तो आपको जो है टाइटल के जरीए ही कोई भी बंदा जो है आपकी वीडियो पर क्लिक करता है तो इसलिए आपको इस चीज का ध्यान दखना है वहाँ पर टा आपको अनिस्टीडी करना है ताकि आपकी वीडियो जो है पब्लिक ना हो जाए बीच में उसके बाद नीचे आते हैं यहाँ पर select audience तो आपकी जो भी वीडियो उसको according आप जो है यहाँ पर made for kids कर सकते हैं और age restriction है तो आप जो है उसको भी यहाँ पर लगा सकते हैं तो इत और YTS studio में जाने के बाद आपको अपनी उसी वीडियो को यहाँ पर इस तरीके से आपको open करना है मतब जो भी आपकी वीडियो है उसके आपको click करना है जाद सब्सक्राइब आपने यह वीडियो है आपने वहाँ से upload कर दीती उसके बाद आपको उस वीडियो पर click करना हो तो यहाँ पर आपको pencil का icon दिखाए देगा इस पर आप click करेंगे और click करने के बाद इस तरीके से interface आज रहा है अब यहाँ पर आपने टाइटल वगरा सब डाल लिया था उसके बाद आपने यहाँ पर hashtag भी डाल लिया था अब नीचे आता है यहाँ पर description तो description आप open करेंग इसको लोग जो सर्च डियल से भी जो है सर्च करके देख सकते हैं इसके अलावा उपर यह जो title वगरा इसको आपको क्या करना है वहाँ से copy करना है अपने title से और यहाँ पर simply paste कर दे रहा है और queries मैंने आपको बताई दिया searchable topic है तो आपको डालना है अगर searchable topic नहीं है जैस में इसकी जुरूत नहीं है इसके अलावा नीचे hashtag hashtag में आपको तीन hashtag का use जरूर कर रहा है देखे hashtag shorts hashtag youtube shorts और hashtag short video यह जो तीन hashtag है इनका आपको use करना है otherwise इसके अलावा अगर आपका searchable topic है तो आप जो है और भी जो है keywords का use कर सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर बाकि आपकी मर जी है इसके अलावा आप back आएंगे back आने के बाद इसी तरीके से tags में भी आपको जो है shorts का use करना है YouTube shorts मतलब जो मैं आपको तीन hashtag बताएं इनका use तो आपको shorts में करना ही है इसके अलावा यहाँ पर भी same है अगर आपका searchable topic है तो आप जो है keywords को भी जो है और मतलब keywords डाल सक चाहिए या नहीं तो देखें guys अगर आपके subscriber काफी जाता है तो आपको जो thumbnail है वो लगाना चाहिए क्योंकि जो है जब आप video upload करते हैं तो आपके subscriber तक आपके जो viewer है उनके home skin पे भी जो है आपकी video जाती है तो वहाँ से भी आपको view मिल जाएंगे तो इसलिए आपके subscriber जा अलवा आपकी video देखिए viral कैसे होती है जो short video होती है देखें guys short video दो तरीके से viral होती है पहला होते है आप जो भी title लिखते हैं वह आपका attractive बना चाहिए क्योंकि मैंने आपको पहली बताया कि title देखके ही कोई बंद आपकी video पर click करता है इसके अलवा आपकी video पर जब बंद रखना है और हो सके तो short video आप जितनी इसकी length है वो कम रखेंगे मतब कहने का मतब जो second होते है पात्दर सेकेंड पंदर भी second के short video बनाएंगे और अच्छी खासी बनाएंगे मतब जिसमें आप मतब लोग रुके रहे तो उसका audience retention दो है मतब सही रहता है इस तरीके से आपक short video उसको upload कर सकते हैं तो I hope ये वीडियो आपको पासंद आई होगे बाकि आपके कोई भी question हो doubt हो आप मुझे comment करके comment box में पूर सकते हैं पागे दोस्तों मिलते हैं next video में thanks for watching